गृह मंत्री AmitShah जी की एक स्टेटमेंट जो वो सामने आ रही है, जिसमें उन्होंने साफ तौर पर इस बात के ऊपर जोर दिया है। उन्होंने कहा है कि jammukashmir के जितने भी लोग हैं, अगर वो किसी भी आतंकवादी संगठनों के साथ जुड़े हुए हैं या फिर वो पत्थरबाजी जैसे काम को बढ़ावा देने की कोशिश करते हैं, पत्थरबाजी का काम करते हैं, उन लोगों को jammukashmir की सरकार की तरफ से कोई भी नौकरी जो वो नहीं मिलेगी। इस बात के ऊपर उन्होंने सबसे ज़्यादा जोर दिया है। उन्होंने कहा है कि jammukashmir की सरकार की तरफ से उन लोगों को बिल्कुल भी सरकारी नौकरी नहीं मिलेगी जो लोग आतंकवादी संगठनों के साथ मिले होते हैं और पत्थरबाजी जैसे कारनामों को करने का अंजाम देते हैं। और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा है कि भारत सरकार की तरफ से ऐसे किसी भी आतंकवादी या आतंकवादी के साथ किसी भी मिले हुए शख्स को सहानुभूति जो वो नहीं दी जाएगी, जो कि इन गठनों को ज्वाइन करते हैं और आतंकवाद को बढ़ावा देते हैं। और उन्होंने ये भी कहा है कि अब एक जेल बनने जा रही है, 130 करोड़ की लागत के ऊपर एक जेल बनने जा रही है, जिसके ऊपर इतनी सिक्योरिटी टाइट रहने वाली है, जिसमें सिर्फ और सिर्फ आतंकवादियों को जो वो रखा जाएगा और उनकी किसी के साथ भी नेटवर्किंग जो वो नहीं रहेगी और उनके ऊपर कड़ी निगरानी जो वो रखी जाएगी और वो जेल के अंदर ऐसी कोई भी आतंकवादी प्रयास करने की कोशिश जो वो नहीं करेंगे। जो भी वो प्रयास करने की कोशिश करेंगे वो विफल होती हुई नज़र आएगी उस जेल के अंदर। और इस जेल की लागत लगने वाली है 130 करोड़ रुपए। और उन्होंने कहा है कि जिस तरह से भारत में या फिर jammukashmir में इस तरह के कारनामे जो वो चलते ही जा रहे हैं, जिस तरह से ये प्रक्रिया जो वो चल रही है, अगर कोई सरकारी कर्मचारी किसी भी आतंकवादी संगठनों के साथ जो वो जुड़ा हुआ है और लगातार ये प्रक्रिया जो वो चलती ही आ रही है कि उनको सस्पेंड जो वो किया जा रहा है, उनकी नौकरियों से उनको बर्खास्त जो वो किया जा रहा है, ये jammukashmir की सरकार जो वो लगातार ये करती ही आ रही है और ऐसा ही ये चलता रहेगा जब तक कश्मीर आतंकवादी जो वो मुफ्त नहीं बन जाता, जब तक शून्य के करीब आतंकवादी जो वो नहीं हो जाता। और उन्होंने इस बात के ऊपर साफ-साफ पर जोर दिया है कि ऐसे किसी भी आरोपियों को बख्शा नहीं जाएगा और उनके ऊपर स्ट्रिक्ट एक्शन जो वो, वो भी लिया जाएगा और ना ही ऐसे आरोपियों को सरकारी नौकरियां जो वो मिलने वाली है जो कि आतंकवादी संगठनों के साथ मिले हुए हैं या फिर वो पत्थरबाजी करने का कार्य करते हैं। आप इसके ऊपर अपनी राय जो वो क्या रखना चाहेंगे, अपनी राय जो वो कमेंट सेक्शन में देना ना भूलेगा। फिलहाल आगे की जानकारी के लिए बने रहिए Jammu Ladakh vision के साथ। धन्यवाद।